नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। दुनिया को जिसका डर था आखिरकार वही हो गया।
रूस ने जिस तरह Ukraine के कई शहरों को मिसाइल निशाने पे लिया और ज़मीनी फ़ौज भी भेजी है, उससे भविष्य को लेकर गंभीर चिंता खड़ी हो गई है।
बड़े पैमाने पर आगजनी और तबाही की फोटो सामने आ रही है। अभी कम से कम जितनी खबरें हम तक पहुंची हैं उससे यह लगता है कि उसने निशाने पे कुछ इलाकों को लिया है। यह फुल फ्लेज्ड वॉर नहीं है, लेकिन जिन इलाकों को निशाने पर लिया है उसे लेकर लंबे समय से तनाव बरकरार था। आखिर देश और दुनिया किस दिशा में बढ़ रही है और अगर एक हिस्से में युद्ध छिड़ता है, संघर्ष होता है, हमला होता है, तो उससे हम और आप बिना प्रभावित हुए नहीं रह सकते। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब। आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। यहां मैं आपको बताना चाहती हूं कि पिछले तीन महीनों से, तकरीबन तीन महीने हो गए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस युद्ध को, इस हमले को बचाने के प्रयास चल रहे थे। लेकिन उस दौरान भी हमने देखा कि किस तरह से America, NATO और यूरोपियन यूनियन के कुछ देश लगातार हमलावर थे और रूस अपने स्टैंड पर बिल्कुल अड़ा हुआ था। पूरा का पूरा जो माहौल बन रहा था उससे एक बात बहुत साफ हो रही थी कि यह तनाव किसी वार्ता से हल होने की तरफ नहीं बढ़ रहा। रूस द्वारा Ukraine के खिलाफ युद्ध छेड़ना, हमला बोलना निश्चित तौर पर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को, कूटनीति को और अधिक आक्रामक दौर में ढकेल रहा है। रूस के इस कदम से बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि America की जो स्थिति या जो वह दावे लगातार कर रहा था वह मजबूत होती है, और वहीं दूसरी तरफ यूरोपियन यूनियन में जो विभाजन या दरार दिखाई दे रही थी, खास तौर से जर्मनी और फ्रांस NATO के दखल को लेकर जिस तरह से America के इशारों पर चलने को तैयार नहीं थे, वह सारा का सारा जो समीकरण बन रहा था जिसने निश्चित तौर पर America को बैकफुट में डाला था, वह सब खत्म सा होता दिखता है। चंद बातें जो इस क्रम में याद दिलानी बेहद ज़रूरी हैं, जिनसे हमारा ध्यान हटना नहीं चाहिए। पहला तो यह कि यह जो आज की तारीख में हुआ है, यह विवाद 2014 से चल रहा है। 16 मार्च 2014 को इस इलाके यानी Ukraine के इस इलाके में जनमत संग्रह हुआ था।
जिसमें क्रीमिया का जो हिस्सा था, जो donbass का नीचे वाला हिस्सा है, वह रूस में शामिल हो गया था। हालांकि इस जनमत संग्रह पर काफी विवाद हुआ था और उसके बाद donbass में संघर्ष छिड़ गया और लंबे समय से वहां पर प्रभुत्व अलगाववादी ताकतों का, उनकी सरकार या उनका प्रभुत्व है। इसी में रूस के राष्ट्रपति putin बहुत साफ कह रहे हैं, लगातार उन्होंने कुछ समय पहले बाकायदा राष्ट्र को संबोधित करके कहा कि वह Ukraine के Donetsk और luhansk प्रांत में उसको एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता दे रहे हैं और यहाँ पर शांति स्थापना के लिए अपनी सेना भेज रहे हैं। यह पूरा इलाका पूर्वी Ukraine के donbass इलाके में आता है। आइए चलते हैं Uttar Pradesh की ओर। Uttar Pradesh में छिड़े चुनावी समर की ओर। लड़ाई बहुत तगड़ी है और इसे कहने में किसी को भी संदेह नहीं होना चाहिए कि जहां तक संसाधनों की बात है, जहां तक प्रचार के मैकेनिज्म की बात है, जहां तक घर-घर पहुंचने की बात है, भाजपा तमाम विपक्षी दलों से कहीं आगे है। वह सुबह से शाम तक जिस तरह का प्रचार कर रही है, जिस तरह से उसने अपने संदेशों को एक ही भाषा में एक इलाके से दूसरी जगह तक पहुंचाया है, वह उसे एक बढ़त देती है। लेकिन इसमें जो सबसे अहम चीजें हैं, मुझे लगता है जितने इलाकों में मैं घूम कर आई हूं, कि भाजपा के पक्ष में जो सबसे बड़ी बैटिंग हो रही है वह यह हो रही है कि उसने फ्री राशन मुहैया कराया। चुनावी महीने में तो एक महीने में दो-दो बार लोगों को राशन मिला। किसानों को छह हजार रुपये जो मदद मिलती है वह एक मुश्त छह हजार रुपये दे दिए गए। बहुत से लोग ऐसे मिले जिन्होंने कहा कि उन्हें श्रम कार्ड में पैसा मिल गया है। लेकिन इसके साथ-साथ एक चीज जो बहुत तगड़ी है कि भाजपा जिस तरह से सांप्रदायिक ध्रुवीकरण करना चाहती थी, वह जमीन पर उनका कैडर खुद भी नहीं बोल पा रहा। ज्यादा से ज्यादा वह बोल पाते हैं कि 370 हटा दी, ट्रिपल तलाक खत्म कर दिया, और ज्यादा बोलेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम विश्व गुरु बन गए। लेकिन इसके आगे विकास के कार्यों की बात कोई प्रचार प्रसार कहीं से नहीं होता। अब देखिए, हम कुछ आपको सुनाते हैं कि किस तरह से जो मतदाता हैं अवध पट्टी के खास तौर से वे बातचीत करते हैं, क्योंकि एक बात बहुत साफ है जो सबसे बड़ा सवाल भाजपा के सामने भी है और शायद जिसकी वजह से अवध में जाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को भी छुट्टा आवारा पशु की बात करनी पड़ी। उन्हें कहना पड़ा कि जब वे सरकार में आएंगे तो आवारा पशु को नियंत्रित करने के लिए कोई काम करेंगे। सवाल यह है कि जो अवध का सांड है, क्या वो पश्चिम का कोको साबित होगा? हमने देखा पश्चिमी Uttar Pradesh में यह बहुत कहावत चली कि भाजपा का वोट कोको ले गया। उसी अंदाज में अवध में लोग बोल रहे हैं कि अवध का जो सांड है वह भाजपा के वोट ले गया। अब देखिए, इन तमाम लोगों की बात सुनिए। इनमें से कुछ लोग ग्वाले हैं जो शहर में दूध बेचते हैं, कुछ लोग सिक्योरिटी गार्ड हैं जो अपने गांव में छोटी-मोटी खेती करके लखनऊ में आकर सिक्योरिटी गार्ड का काम करते हैं, और इन सब का दुख दर्द एक ही है। साथ ही साथ आप सुनेंगे किसानों को, छोटा किसान हो, बड़ा किसान हो, नौजवान हो, वे सब एक स्वर में पूरे गुस्से में आवारा पशु से कितना उनका जीवन त्रस्त हुआ इसके बारे में अपनी बात रखना चाहते हैं। यह अलग बात है कि बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो यह कहते हैं कि सब कुछ होने के बाद भी वह वोट modi जी को ही देंगे। लेकिन यह महज इत्तेफाक भी हो सकता है कि ऐसा कहने वाले लोग हमें ज़मीन पर कुछ कम मिले।
सबसे बड़ा मुद्दा तो है किसानों कृषि कानून का। modi जी ने कृषि कानून लाया और उसके बाद वापस करने में इतनी देरी लगाई, जब इलेक्शन आया तब इन्होंने वापस किया। अच्छाइयाँ बताया नहीं और क्या बुराइयाँ थी वो भी नहीं गिनाया और कृषि कानून वापस कर लिया।
नाराज़गी का modi जी का पहले सब तो पिछली बार वोट देवे की ही ना है, मगर अभी जानवर जो गैया हैं, जानवर सभी छूटे हैं, नुकसान सबका होत है। खेत में लेटे रहते हैं, चर जाते हैं, इसलिए जो है नाराज़गी है।
आइए अब देखते हैं कि नौजवान कैसे सोच रहा है इस पट्टी का। इसके लिए नौजवान नारायण की बात को सुनिए। वह बहुत ही चुटीले कसे हुए अंदाज में जाति, राम मंदिर और विकास, इन तमाम पर अपने विचार रखते हैं और साथ ही यह भी कहते हैं कि बिना नौकरी के कोई विकास क्यों नहीं संभव है।
बेरोजगारी का मुद्दा है सारे। अभी देख लीजिए आपने, ये इलाहाबाद में बच्चों को पीटा गया इसी yogi सरकार में। पटना में देख लीजिए बच्चों को पीटा गया है। ऐसी सरकार हमें नहीं चाहिए। सरकारी नौकरी इसलिए चाहिए, पकौड़ा पकौड़ा कैसे तल सकते हैं?
आप अपना पकौड़ा तल सकते हैं, बाकी और सब काम कर सकते हैं।
पकौड़े तलने के लिए तो पैसा चाहिए, चाहिए कि नहीं? आलू खरीदने के लिए मुझे पैसा चाहिए, तेल लाने के लिए मुझे पैसा चाहिए। साठ रुपए किलो में तेल था जब मैंने सन 2015 में हाई स्कूल किया था, आज दो सौ बीस रुपये किलो था तेल।
ऐसे में पकौड़ा कैसे तल लेंगे मैम, आप बताइए। पकौड़ा तलना कोई रोजगार है? ये तो कीड़े और मकोड़ों की तरह ज़िंदगी जीने के लिए आप बता रहे हैं। गरीब आदमी कीड़े मकोड़ों की ज़िंदगी जी रहा है जिसके पास ज़मीन नहीं है। तो ये मुद्दा है। ये जो पाँच किलो दस किलो राशन दे के गवर्नमेंट सोच रही मैंने बहुत बड़ा एहसान कर दिया, तो ये कोई एहसान नहीं है। गवर्नमेंट जॉब दो सबको, हर घर में कोई ना कोई पढ़ा लिखा है। और पढ़ाई में आज मैं डेढ़ सौ रुपये पर डे का दे रहा हूँ, जबकि मेरी इनकम डेढ़ सौ रुपये की नहीं है रोज़ की। मेरे घर वाले भूखे रह रहे के वन टाइम खाना खा के मेरी फीस भर रहे हैं। अगर मुझे यूपीएससी में सक्सेस नहीं मिली तो मेरा परिवार जि, जिस हालत में है उससे भी नीचे चला जाएगा। ऐसी ऐसी सरकार का मुझे क्या करना है? राम मंदिर राम मंदिर बनवा के किस गरीब का भला हुआ है? वहाँ तो ब्राह्मण क्षत्रिय ही जाएंगे ना, वहाँ तो हम जैसे गरीब पचासी परसेंट को कुछ नहीं मिलने वाला। आई जो जो अपने को ओबीसी सोचते हैं बहुत बड़े ऊंचे पद में है ना, वो भी ना ब्राह्मण उनका छुआ नहीं खाएगा। ऐसे राम मंदिर में हमें नहीं जाना है, ना राम मंदिर में जाना है, हमें मंदिर में जाना ही नहीं है। क्योंकि जब पहले हमें भगवान नहीं मन, मंजूर, भगवान ने हमें नहीं मंजूर किया तो हम भगवान को अब क्यों मंजूर करें। और बस मैं कहूँगा नौकरी दो, भले सत्तर हज़ार की जगह में आप बीस बीस हज़ार रुपए दो, लेकिन सबको दो, क्वालिफिकेशन जिसकी जितनी है उसके अनुसार दो।
Uttar Pradesh में अभी पिक्चर बाकी है, मतदान अभी होने हैं, लेकिन अभी तक के जो मतदान हुए हैं उसने एक बात बहुत साफ कर दी है कि modi जी हों, yogi जी हों या पूरी की पूरी उनकी टीम हो, उन सब के पास Uttar Pradesh के मतदाताओं को लुभाने के लिए सांप्रदायिक कार्ड के अलावा कोई और मुद्दा नहीं है। और शायद यहीं पर भाजपा पीछे हटती नजर आ रही है। चलते चलते दो तीन घटनाओं का जिक्र करना बेहद ज़रूरी है जिन पर बहुत कम चर्चा हुई। शायद अधिकांश लोगों को पता ही नहीं होगा कि गुजरात में 6000 करोड़ रुपए का कोयला घोटाला हुआ, 23,000 करोड़ रुपए का बैंकिंग घोटाला हुआ। यह सब आपका और हमारा पैसा था और यह गुजरात का विकास का मॉडल है जिसकी दुहाई लगातार तमाम चुनाव में दी जाती है। और ये सारे घोटाले सिर्फ एक हफ्ते के भीतर हुए हैं, सामने आए हैं। लेकिन आप देखिए कि जहां भ्रष्टाचार की बात होती है वहां पर कोई भी गुजरात के इस भ्रष्ट मॉडल की बात नहीं करता। और करे भी तो कैसे करे? देखिए ना बेचारी ईडी, वह तो बिजी है महाराष्ट्र सरकार में मंत्री और एनसीपी के जो दबंग नेता हैं नवाब मलिक, उनको गिरफ्तार करने में। ये कहानी बहुत दिलचस्प है।
इसमें समझने की बात सिर्फ इतनी है कि हम और आप जब नवाब मलिक को देखें, उनकी गिरफ्तारी की फ़ोटो देखें जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही होगी, और कुछ ट्वीट जो आपको दिखाई दे रहे होंगे, वह बताते हैं कि जब सरकारें, सरकारी मशीनरी बदला लेने पर आती है तो किस तरह से केस बनाए जाते हैं। हम जानते हैं कि ना ये पहला केस है, ना ये आखिरी केस है, लेकिन यहाँ पर जिस तरह से नवाब मलिक को निशाने पे लिया, उनको गिरफ्तार किया, क्योंकि नवाब मलिक वही हैं जो महाराष्ट्र में भाजपा के तमाम दावों को, तमाम तरह की जो शैतानियां वहां पर सरकारें कर रही हैं, उसे काउंटर करने में सबसे आगे रहे हैं और शायद इसलिए उनको निशाने पे लिया जाना कोई अनोखी बात नहीं है। लेकिन जिस तरह से नवाब मलिक को 55 लाख रुपए के लिए, 55 लाख रुपए में जो उन्होंने 2005 में हसीना एंड कंपनी से मुनीरा प्रॉपर्टी खरीदी थी, उसे जोड़ा गया दाऊद को फंडिंग करने से, टेरर फंडिंग करने से, यह अपने आप में एक अलग ही कहानी है। बस हमें यह जानना आज की तारीख में ज़रूरी है कि सरकारें एक तरफ जब बदले की कार्रवाई में आती हैं तो ये करती हैं, और वहीं दूसरी तरफ जब उन्हें लग जाता है कि जनता जनार्दन नाराज़ है, तो देखिए Uttar Pradesh में विधायक किस तरह से मंच पर उठक बैठक लगाते हैं। शायद यही लोकतंत्र का कमाल है कि विधायक भरी सभा में नाराज जनता को मनाने के लिए मजबूर होते हैं उठक बैठक लगाने के लिए, और यह ताकत शायद हम मतदाताओं को जाननी, समझनी और इस्तेमाल करनी बेहद ज़रूरी है। शुक्रिया।